नमस्कार दोस्तों, Kiran ki rasoi se मैं आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही हेल्दी और फटाफट से बनने वाला breakfast की रेसिपी, जो कि खाने में तो बहुत टेस्टी है ही और आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी है। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ ओट्स और सूजी की इडली। तो ओट्स तो खाने में हेल्दी होता ही है और सूजी भी अच्छी होती है खाने में और लाइट breakfast है। आप इसे ज़रूर बनाइए और बहुत जल्दी बनता है और बहुत ही खाने में हल्का है। तो आइए दोस्तों, Kiran ki rasoi se मैं बनाते हैं ओट्स और रवा की इडली। तो और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो उसे ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। Kiran ki rasoi se मेरा चैनल है तो आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखिए दोस्तों, मुझे ओट्स इडली के लिए क्या क्या सामग्री चाहिए मैं आपको बता रही हूँ। मैंने यहाँ पर लिया है 70 ग्राम मसाला ओट्स, जो मार्केट में आसानी से मिल जाता है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये खाने में भी हेल्दी है और हेल्थ कॉन्शियस लोग तो इसे रोज़ ही खाते हैं। तो आज मैं इसको अलग रूप से बना रही हूँ, इसकी मैं इडली बनाने जा रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने लिया है 70 ग्राम मसाला ओट्स और उसी बाउल की क्वांटिटी की मैंने ली है दही और 70 ग्राम ही मैंने ली है सूजी। और मैं लूँगी कड़ी पत्ता, एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई, एक इनो का सॉल्ट का पाउच, अदरक ग्रेट किया हुआ थोड़ा सा छोटा टुकड़ा, नमक स्वाद अनुसार। नमक आप कम ही रखिए क्योंकि मसाला ओट्स में भी मसाले होते हैं तो उसमें हमें ज़्यादा नमक डालने की ज़रूरत नहीं होती, पर फिर भी क्योंकि हम इसमें सूजी और दही भी ऐड कर रहे हैं तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा नमक रखा है। और साथ में मैं ले रही हूँ सरसों के दाने और रिफाइंड। ये ऊपर से तड़का हम देंगे इडली को हमारी। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमने स्टीमर कढ़ाई को गैस पर गर्म होने के लिए रख दिया है, स्टीम होने के लिए। तब तक हम सारी मसालों और सूजी और ओट्स को मिक्स करते हैं। यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है और उसमें मैं अब सारा सामग्री डालने जा रही हूँ। सबसे पहले मैंने ली है सूजी, दही, ओट्स को मैं थोड़ा सा मिक्सर में ग्राइंड करूँगी। ये देखिए, मिक्सर में मैंने ओट्स को बारीक पीस लिया है और इसमें मैं इसे मिलाने जा रही हूँ इसके अंदर। अब मैं इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल रही हूँ, इनो फ्रूट सॉल्ट, ग्रेट किया हुआ अदरक और स्वाद अनुसार नमक। इन सबको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। अच्छे से आप इसे मिक्स कर लीजिए। और अब मैं इसमें थोड़ा पानी मिक्स करूँगी, मुझे गाढ़ा बैटर चाहिए इडली के लिए। दही में और ये सारे मसालों को थोड़ी देर रखने के बाद अब मैं इसमें पानी मिक्स कर रही हूँ और मुझे गाढ़ा बैटर तैयार करना है। अच्छी तरह लम्स ना रहें इसमें, अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये इडली खाने में बहुत लाइट होती है और टेस्टी भी बहुत लगती है और मसाला ओट्स से इसका टेस्ट इतना बढ़ जाता है कि आप तो ज़रूर बनाएंगे। जब भी रोज़ breakfast में इसे बनाएं या शाम की breakfast में या नाश्ते में आप इसे सर्व करें, बहुत अच्छी लगती है ये और फटाफट से बन जाती है, ज़्यादा समय भी नहीं इसको लगता है। अब इसे मैं 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी, तब तक ये थोड़ा और फूल जाएगा, ओट्स भी और सूजी भी दही में जो हमने मिक्स की है। तो अगर हमें पानी की और ज़रूरत लगेगी तो मैं इसमें थोड़ा पानी और मिलाऊंगी। इधर मैंने गैस पर अपनी इस इडली कढ़ाई स्टीमर को स्टीम होने के लिए, तैयार होने के लिए रख दिया है। तो जब तक ये तैयार होती है तब तक हम वेट करते हैं थोड़ा सा। ये देखिए, मेरा ओट्स इडली का बैटर बिल्कुल तैयार है और मैं अपने इस इडली स्टैंड को लेकर इससे मैं ग्रीस करूँगी ब्रश की सहायता से। मैं थोड़ा सा रिफाइंड सभी पर लगाऊंगी ताकि इडली हमारी इससे चिपकेगी नहीं इसमें और आसानी से निकल जाएगी। आप सारे मोल्ड को अच्छी तरह ग्रीस कर लें।
और एक चम्मच की सहायता से हम ये इडली बैटर को इसके अंदर डालेंगे और इसे हमें पूरा नहीं फिल करना है क्योंकि इडली स्टीम होगी तो फूलेगी। बिल्कुल थोड़ी जगह हमें रखनी है और फूलने के बाद ये बहुत अच्छी लगती है हल्की हल्की इडली। आप ज़रूर बनाइए। ओट्स इडली बनने जा रही है आज Kiran ki rasoi se। ये देखिए, इस तरह से आप इसे फिल कर लें और हमारा स्टीमर इधर बिल्कुल रेडी है। इसे मैं इसमें रखती हूँ और कम से कम मैं इसे 20 मिनट तक मुझे इसे स्टीम होने देना है। इसे अच्छे से सेट करके रखिएगा। अब इसे ढककर आपने 20 मिनट तक स्टीम करना है। अब लगातार ओट्स इडली को स्टीम होते हुए 20 मिनट हो गए हैं, तो अब मैं इसे देखूंगी कि पकी है या नहीं। मुझे लग रहा है ये पक गई है और अगर आपको इसे चेक करना है कि ये पकी है या नहीं तो एक चाकू लीजिए और इसे इसके अंदर डालिए और निकालिए। अगर ये इसमें बैटर नहीं लगता है तो ये पक चुकी है। तो मैं अब गैस की फ्लेम को बंद कर दूंगी और 5 मिनट के लिए मैं इसे ऐसे ही स्टीम में छोड़ दूंगी ताकि ये थोड़ी और फूल जाए और तब तक मैं इसका तड़का तैयार करती हूँ। इडली के तड़के के लिए मैंने आपको बताया था, मैंने 2 चम्मच रिफाइंड लिया हुआ है, उसी में से मैंने इडली को ग्रीस किया था और इसी से मैं इसका तड़का बनाने जा रही हूँ। बिल्कुल थोड़ा सा आप रिफाइंड लीजिए और गर्म होने दें। तड़के से इडली का टेस्ट और बढ़ जाता है और कड़ी पत्ता और सरसों तो साउथ इंडियन कोई भी आप मील बनाएं तो उसमें ज़रूर इस्तेमाल करें, इससे इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है और हेल्थ के लिए भी ये दोनों चीज़ें, सरसों के दाने और कड़ी पत्ता बहुत अच्छे होते हैं, तो इन्हें आप ज़रूर इस्तेमाल करें, तो इससे इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। तो अब मैंने मूंगफली का ऑयल लिया है, आप जो भी खाते हैं वो ले सकते हैं, तो देसी घी भी ले सकते हैं। इससे बच्चों को अगर आप खिला रहे हैं तो इसमें आप देसी घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब ये गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ मस्टर्ड सीड और इसे पॉप होने दूँगी।
पॉप होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये पॉप नहीं होते हैं और साबुत रह जाते हैं तो ये कड़वा टेस्ट देते हैं। तो इनके अच्छे टेस्ट के लिए हमें थोड़ा वेट करना है और इन्हें पॉप होने देना है। अब ये देखिए पॉप हो गए हैं और इसमें मैं कड़ी पत्ता डाल रही हूँ। अब मुझे गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। ये हमारा तड़का रेडी हो गया। अब मैं अपनी इडली को बड़ी ही सावधानी से एक डिश प्लेट में निकालूंगी, फिर उसके ऊपर इडली के ऊपर मैं ये तड़का डालूंगी। अब देखिए तड़के से मैंने सारी इडलियाँ सजा ली हैं और खाने में बहुत यम्मी लग रही है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। और मैं इसे टमाटो सॉस के साथ परोस रही हूँ। आप चाहें तो इसके साथ हरी चटनी, नारियल की चटनी, जो आपको पसंद हो उसके साथ इसे सर्व कर सकते हैं।